Hello students, welcome back again to NUCLEOCHEM FORUM. आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं numerical based on solubility, solubility product and ionic product. Numerical number 55 में क्या सॉल्व करना है देखते हैं। न्यूमेरिकल नंबर 55 कहता है the solubility product of AgI at 298 Kelvin. हमें टेम्परेचर का इस चैप्टर में कोई काम है नहीं, उसका जिक्र सबसे ज़्यादा होगा तो thermodynamics, chemical kinetics and electrochemistry में। तो टेम्परेचर को फिलहाल इस चैप्टर में हम निगलेक्ट कर लेते हैं और जो वैल्यूज दी है उसको गिवन डेटा में लिख देते हैं। तो गिवन डेटा में लिखते वक्त सबसे पहले आपको क्या कहा है कि the solubility product of AgI at 298 Kelvin is 1.5 into ten raised to power minus six. तो हम इसे लिख देते हैं क्या, solubility product of AgI, और इसे डिनोट करेंगे हम स्टूडेंट किससे, KSP से, और वो कितना दिया है 1.5 into ten raised to power minus six. ठीक है, ये वैल्यूज आपके सामने है। Calculate the solubility of AgI। ठीक है, आपको फाइंड आउट करना है solubility. इस बार IONIC product या फिर solubility product दिया है, IONIC product के बारे में जिक्र नहीं किया है, जाने दीजिए उसे। कहाँ है solubility of AgI at the same temperature, denote करेंगे हम इसे कैपिटल एस, और ये आपको फाइंड आउट करना है। ठीक है, अब गिवन डेटा में आपको अगर एक ही वैल्यू दिया है, सॉल्यूशन पता है कौन सा है, तो हमें अगर solubility कैलकुलेट करना है तो उसका एक ही तरीका है, और वो तरीका क्या है स्टूडेंट्स, अब ये solution start, dissociation of AgI will be given as, अब देखिए AgI का डिसोसिएशन कैसा होगा, AgI solid salt होता है, it will give Ag plus ion and I minus ion. अब अगर आपने ये कंप्लीट एक सॉल्यूशन लिया है तो ये S इतना सोल्यूबल हुआ और आयोडीन भी S इतना सोल्यूबल हुआ। ये हमने कंसिडर कर लिया कि X time of S and this X time of S, Ag plus ion S time soluble हुआ and iodine ion S time soluble हुआ। अब solubility product का फॉर्मूला क्या है, solubility product of AgI can be can be written as, अब इसे कैसा लिखेंगे students, Ksp equals to concentration of Ag plus into concentration of I minus. अब आपके कॉन्सेंट्रेशन के पास, यानी आपके पास में कॉन्सेंट्रेशन का वैल्यू तो दिया है नहीं, आप अपने मन से वो वन मोल पकड़ेंगे तो भी वन वन ही होगा, तो क्या के एस पी का वैल्यू इक्वल्स टू वन आएगा क्या? वैसा नहीं। Solubility फाइंड आउट करना है तो आपने Ag प्लस का उतना solubility कंसिडर करना है जितना हुआ है इक्वेशन में, और वो कितना हुआ है S टाइम। तो क्यों ना हम Ag प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन हम लिखे S टाइम, क्योंकि solubility, solubility and concentration दोनों का फॉर्मूला सेम है, दोनों का यूनिट सेम है, कॉन्सेंट्रेशन से ही रिलेट करते हैं। तो Ag प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन मैंने लिखा S time into iodine ion का भी concentration S time, so that is equals to Ksp। अब S इंटू S ये हो जाए S square, therefore Ksp equals to S to the power two means S square. अब स्क्वायर को हम लेफ्ट में शिफ्ट करेंगे तो स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो S equals to square root of Ksp। Values put करिए तो स्क्वायर रूट ऑफ Ksp का वैल्यू कितना है स्टूडेंट्स, 1.5 into ten raised to power what, minus six. अब सिंपल तरीके से आपको क्या करना है ना, 1.5 का स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है, जो कि हमारे पास में है 1.227। सो 1.227 into ten raised to power, ये रूट के बाहर आ जाएगा तो माइनस थ्री, और यूनिट रहेगा मोल्स पर डीएम क्यूब। ये हुआ आपका न्यूमेरिकल नंबर 55 का आंसर। उम्मीद करिए ऐसे ही न्यूमेरिकल एग्जाम में आए, क्योंकि आपके हिसाब से काफ़ी आसान है, पर यह आसान तब है जब आपने इस वीडियो को काफ़ी अच्छे तरीके से देख लिया और इसके पहले के वीडियोस को भी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लिए। जब तक ये पॉसिबिलिटीज़ नहीं होती है आप न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं कर सकते। तो याद रखिएगा, जितने भी वीडियोस में मैं one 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 numerical individually जो पोस्ट करता हूँ, हर एक न्यूमेरिकल को काफ़ी अच्छे से गौर से पढ़िए, है ना स्टूडेंट्स। बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी और आपका सक्सेस, मेरी मेहनत, आपकी भी मेहनत, हम एक टीम के साथ में वर्क करते हुए चलेंगे तो बहुत अच्छा फ्यूचर होगा आपका, ठीक है। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट वीडियो में न्यूमेरिकल नंबर 56 के साथ। आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा और कोई भी अगर दिक्कत होती है, कोई भी प्रॉब्लम्स आते हैं या फिर कोई और न्यूमेरिकल जो आपको थोड़े कंफ्यूज कर रहे हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजिए, मैं ज़रूर उस पर रिप्लाई करूँगा। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.